राधे कृष्ण traders. तो इस वीडियो में हम कुछ लाइव ट्रेड प्लेस करने वाले हैं, ठीक है, और बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है इस वीडियो में। हम एक एक कैंडल को रीड करते हुए Trading करने वाले हैं, ठीक है, और देखते हैं हम इसमें कितनी ट्रेड विन कर पाते हैं। और एज अ लॉजिक ही ट्रेड करने वाले हैं हम, ठीक है, फालतू की ट्रेडें नहीं करेंगे। तो अच्छी ट्रेड करने वाले एकदम लॉजिकली ट्रेड करेंगे, बढ़िया, जहाँ पर लॉजिक बैठेगा उसी पर हम ट्रेड करेंगे। नेक्स्ट कैंडल पर एक मेरे को ट्रेड मिल रही है यहाँ पर, ठीक है, तो पहले मैं उसे प्लेस करूँगा, उसके बाद मैं आप लोगों को सिखाना। थोड़ा रिस्की होगी, पहले ही बोल दे रहा हूँ, क्योंकि बिना लेवल के मैं रिवर्स करूँगा यहाँ से, पर थोड़ा सा रिस्की होगी। बट लेकिन यहाँ पर नेक्स्ट कैंडल ग्रीन बनने की संभावना ज़्यादा है। ओके, तो प्लेसिंग नहीं दी, थोड़ा सा बॉडी के अंदर से ओपनिंग हो गई थी, इस वजह से थोड़ा मुझे थोड़ा नीचे चाहिए थी। तो देखते हैं क्या होता है। मेरे ख्याल से यहाँ ग्रीन ही कैंडल आएगी, और प्लेसिंग अगर ओपनिंग से होती तो मैं ज़रूर करता, ठीक। तो अब ये विन हो या ना, मतलब ये ट्रेड लगे ना लगे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बट लेकिन प्लेसिंग देती तो हम जरूर लेते, थोड़ा नीचे आने पर, क्योंकि बहुत बड़ी कैंडल है। बट यहाँ पर ग्रीन कैंडल क्लोजिंग होने के ज़्यादा चांस होंगे। तो बताता हूँ मैं क्यों मैं यहाँ पर ट्रेड करता, ठीक है, देखते हैं। तो मैं यहाँ ट्रेड देखिए इसलिए करता, मार्केट का सबसे पहले हम स्ट्रक्चर देखेंगे। लोअर लो, लोअर हाई, नीचे आने में फेल हुए, ऊपर जाने में भी फेल हुए, फिर नीचे आने पे इसे यहाँ से नीचे आना चाहिए था, फिर यहाँ से इसे ऊपर जाना चाहिए था। अब सीधी सिंपल सी बात है, मार्केट डायरेक्ट नीचे आ रही है, ये एग्जॉशन का भी साइन है। तो मैंने बोला था यहाँ मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेनी थी इस विक के नीचे आने पर, सिंपल। तो नेक्स्ट पर सिंपल सी बात है, हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते थे, बट वही है कि प्लेसिंग जब आपके हाथ में रहेगी तो आपको लगेगा कि भैया ट्रेड करनी है, मतलब आपको पता होगा कि कहाँ पर ट्रेड करनी है और कहाँ पर ट्रेड नहीं करनी है। तो ये बहुत बड़ी बात है, और कहाँ मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेना है। और एक और प्लस पॉइंट, जो हमने हमारी ट्रेड नहीं मिली हो या फिर हम नेक्स्ट पे, क्योंकि 78% है, देखो चार्ट सही चल रहा है लेकिन 78% का ध्यान नहीं रहा, फोकस थोड़ा ठीक ठाक है, तो कंटिन्यू करेंगे, ठीक। तो चार्ट चेंज करेंगे बिकॉज ऑफ अच्छी थी ये नहीं देखा। जब आपको पता होता है मार्जिन ऑफ सेफ्टी कहाँ से लें तो आपका सेफ होता है पैसा। उसने नहीं दी, हमने नहीं दी, नेक्स्ट पर कर सकते थे, पर वो 78 था, अच्छा हुआ नहीं करी नेक्स्ट पर भी, समझाने में टाइम निकल गया, सही रहा, ठीक। तो चार्ट चेंज करेंगे।
तो यदि आपने अभी तक हमारे advance price action course join नहीं किया तो आप उसे बिल्कुल करिए, आपके लिए बहुत फायदा होने वाला, बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला, ठीक। और एक एक डिटेल में हम सिखाने वाले हैं, सपोर्ट एंड गाइडेंस तो हम देते हैं। देखिए मार्केट में एक होता कोर्स जिसको आप रिकॉर्डिंग भी देख सकते हैं, एक होता स्किल, और हम करते हैं स्किल प्रोवाइड, ठीक है। तो डेफिनेटली इन नंबर पर दिए गए नंबर पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी यहाँ मैं चार्ट का अगर इसको रीड करूँ तो बढ़िया चल रहा, मार्केट हायर हाई पर है, हाई लो क्रिएट किया, उसके बाद हायर हाई बनाना चाहिए, लेकिन यहाँ पर सेलर आए, ठीक है, गैप अप हुआ, सेलर आ गए, सेलर एरिया कोई दिक्कत नहीं, पर अगर सेलर यहाँ श्रिंक हुए खुद से तो किसको आना चाहिए था, बायर को, समझने वाली बात है। तो नेक्स्ट पर हम डाउन की ट्रेड कर सकते हैं थोड़ा सा ऊपर जाने पर, ठीक है। क्यों, लॉजिक पहले मेरे को प्लेसिंग मिलेगी तो जरूर दूँ लूंगा मैं। अब तो काफ़ी बड़ी होगी, अब तो हम डायरेक्ट ओपनिंग पर भी कर सकते हैं, थोड़ा सा मिल जाए ऊपर ट्रेंड के अगेंस्ट है इस वजह से, ठीक है। तो मैंने एक डाउन की ट्रेड प्लेस की है और इसके पीछे का लॉजिक मैं आप लोगों को बताता हूँ क्या है। इसको थोड़ी प्लेसिंग मेरी ऊपर लगाई थी, नीचे लग गई, बट कोई नहीं, देखते हैं। इस लाइन के नीचे क्लोजिंग देना चाहिए जो मैंने लगाई है, ठीक है, या तो रेड बने या फिर इसका लाइन के नीचे क्लोजिंग दे। क्यों ट्रेड क्यों लिया वो मैं आपको डिटेल में समझा देता हूँ, ध्यान से समझना, बहुत ईजी और बहुत मस्त ट्रेड है। सबसे पहले हम स्ट्रक्चर देखते हैं। स्ट्रक्चर भी बताया था कि हायर हाई का क्रिएशन होना था, यहां कौन वीक हुए, सेलर। पहली बात सेलर वीक हुए किससे, खुद से भी और बायर से भी, बहुत प्लस पॉइंट है, खुद से भी और बायर से भी। तो इस कैंडल में किसको आना चाहिए था, कमेंट कर दीजिए जल्दी से, किसको आना चाहिए था, बायर्स को आना चाहिए था। अच्छा आप कहेंगे बायर तो आए, यस बायर आए हैं, पर औकात से बहुत कम, बहुत ज्यादा कम बायर्स आए। आप देखेंगे बायर्स औकात से बहुत ज्यादा कम आए, मतलब ये, और इसमें भी बॉडी को श्रिंक किया है, इसमें भी बॉडी को श्रिंक किया है, तो बायर का इंटरेस्ट वैसे ही नहीं है, ठीक। अब इस कैंडल में बायर आए, वो भी श्रिंक क्यों हो रहे हैं भाई, कोई तो लॉजिक होगा, क्यों, क्योंकि मार्केट को अपना स्ट्रक्चर को चेंज करना, दैट इज हम आपको डिटेल में सिखाते हैं ये चीज कि कब ये आपको समझ में आएगा। और नेक्स्ट कैंडल में जैसे ही सेलर ने अपना दबदबा हुआ, जो कि आना भी चाहिए सेलर को क्योंकि बायर वीक हो गए, तो जैसे ही आए ये कंफर्म हो गया कि मार्केट यहाँ से स्ट्रक्चर को चेंज करेगी। और भाई ये है आपका नेक्स्ट कैंडल पर ट्रेड, सिंपल सा लॉजिक है। नेक्स्ट टारगेट ये था, टारगेट की क्लास में डिटेल में समझा देते हैं कि नेक्स्ट टारगेट कौन सा होगा, कुछ हिडन टारगेट होते हैं, ठीक, हिडन टारगेट को डिटेल में समझना जरूरी है। अब क्या करें, अब यहाँ पर भाई लोअर लो बनना स्टार्ट हो गया, तो आपको मैं एक ट्रेंड लाइन लगा के दिखाता हूँ, अगर नीचे से काम कर रही होगी तो यस बिल्कुल कर रही है। तो हम यहाँ पर एक और ट्रेड आपके लिए कर सकते हैं थोड़ा नीचे आने पर, बढ़िया प्लेसिंग लगी है, ठीक है। मेरे ख्याल से यहाँ ग्रीन कैंडल आना चाहिए, और ग्रीन बनने के बाद या फिर ट्रेड को क्लोज होने के बाद मैं आपको इसका प्योर लॉजिक समझाने वाला हूँ कि यहाँ पर ग्रीन क्यों आनी और मार्जिन ऑफ सेफ्टी भी क्यों लिया, ये भी मैं आपको समझाऊंगा। ऐसा ही नहीं कि मैंने यहाँ पर लेवल लगा दिया है, ट्रेंड लाइन बैठी है तो इसलिए आपकी ट्रेड कर रहा हूँ, नहीं, ऐसे नहीं करता मैं कभी भी, और वो भी स्ट्रक्चर के खिलाफ तो मैं बिल्कुल भी नहीं करता, समझ रहे हैं। पर यहाँ पर करने का रीजन है, क्या है देखते हैं, अभी देखते हैं विन होगी या लॉस होगी। देखिए जब तक विन या लॉस ना हो जाए, रिजल्ट ना आ जाए, तब तक आपको ज़्यादा वो रख एक्साइटेड होने की जरूरत नहीं, क्योंकि ट्रेडिंग में एक्साइटमेंट का कोई भी गेम नहीं है। तो यहाँ इसका लॉजिक समझना, बहुत बढ़िया ट्रेड है, बहुत जबरदस्त। चलिए जी देखते हैं, मैंने क्या बोला, मार्केट में ऑलरेडी लोअर लो बनना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। अब लोअर लो बन गया, कहीं ना कहीं से तो लोअर हाई क्रिएट होगा, सिंपल सा फंडा, कहीं ना कहीं से लोअर हाई क्रिएट होगा। अच्छा अब कहाँ से होगा, कोई ना कोई टारगेट होगा, सिंपल। तो नीचे मैंने देखा भाई ट्रेंड लाइन है, एडजस्ट वहीं क्लोजिंग है, और केवल ट्रेंड लाइन देख के नहीं किया, एक लेवल भी तो ब्रेक हुआ। आप ही बताइए, जब एक स्ट्रॉन्ग लेवल ब्रेक होता है तो आप मुझे इस बात का जवाब दिए, जब एक स्ट्रॉन्ग लेवल ब्रेक होता है तो रिट्रेसमेंट आने की कितनी संभावना होती है, बहुत सारी। और यहाँ तो लेवल में यहाँ से यहाँ तक का गैप देखेंगे ना आप लोग, यहाँ से यहाँ तक का गैप काफी है, रिट्रेसमेंट लायक है, ठीक है। अगर छोटा मोटा गैप होता है तो टच होके एक बार को रेड आ जाती है, लेकिन रिट्रेसमेंट लायक है। इतनी ऊपर चली भी गई मार्केट तो वापस आने में उसे बहुत टाइम लग जाएगा, इतने में कैंडल एक्सपायर हो जाएगी, समझ रहे हैं। तो इस वजह से मैंने सिंपल सी बात है यहाँ पर स्ट्रक्चर के अगेंस्ट गया हूं, लेकिन ट्रेंड के साथ। अब यहाँ पे स्ट्रक्चर तो डाउन का है, लेकिन ट्रेंड का ट्रेंड क्या है आपका। अब क्या करें, अब मेरी एक्सपेक्टेशन क्या होगी कि मार्केट ऊपर जाए और नीचे आ जाए, ऊपर जाए और नीचे आ जाए, ठीक है। यहाँ से आए या यहाँ से आए, वैसे इन्होंने औकात से ज़्यादा मूव ऑलरेडी कर दिया, बट हमारे पास फिर अपॉर्चुनिटी बनने की संभावना। देखिए जो भी हमारी ट्रेड लॉस होगी, अगर शोर शॉर्ट है, अगर वो लॉस होता मार्टिंगल, तो वहां पर क्या होता है पूरा मूव या फिर हमारा पूरा ओवरव्यू ही गलत हो जाता कि अब की अब की सोची थी और वहां पे पूरा डाउन ही चेंज हो गया, तो वहां हमारी कोई गलती नहीं है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अब क्या करें, ये भी एक टारगेट ये जोन ही है, आ, देखिए आने की संभावना तो सेलर्स की है, बट लेकिन मैं ट्रेड नहीं करूँगा क्योंकि सेलर एरिया एक तो ऊपर है। हम वेट करेंगे, एटलीस्ट वन कैंडल वेट करेंगे कि भाई इस गैप को पूरा ना कर दे। आने की संभावना ज़्यादा से ज़्यादा सेलर की होगी। अच्छा क्यों होगी सेलर की? सेलर को यहीं से आना चाहिए। दूसरी बात, यहाँ जो बायर है वो क्या हो गए, खुद से भी डिक्रीज हुए और सेलर से भी डिक्रीज हुए, एक्सपेक्टेशन भी डाउन की है। तो यहाँ पर आने की संभावना तो सेलर की है, पर ट्रेड नहीं बनती है। क्यों नहीं बनती है? क्योंकि कोई एरिया नहीं है। हाँ, यहाँ कहीं क्लोजिंग देती, we can trade down side, simple, बहुत आसान और बहुत ईजी। अब भी हम ट्रेड करेंगे अगर ये ग्रीन कैंडल क्लोज होती है एट द लेवल। तो वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है। ओके <laughs> ठीक है भैया, यहाँ पर मैंने बोला था सेलर आने की संभावना, तो सेलर छोटे से आए, बेशक आए बेशक है, तो ठीक है, अच्छा एनालिसिस है, मार्केट भी अच्छा प्राइस फॉलो कर रही है। तो अब क्या संभावना है, अब क्या ये रिट्रेसमेंट है, क्या नेक्स्ट टारगेट अप है? नहीं, मार्केट ऑलरेडी टारगेट पर है, तो वी कैन वेट है, सिंपल। कुछ भी हो सकता है, कुछ नहीं पता। बट अगर हमें यहाँ पर एक्सपेक्टेशन यहाँ स्ट्रक्चर की जोड़नी है तो क्या रहेगी? अकॉर्डिंग टू मी ये मार्केट यहाँ वीकनेसेस दिखाएगी, सेलर्स दिखाएँगे, अगर दिखाते हैं तो, तो हम यहाँ एक रिवर्सल की ट्रेड बना सकते हैं, ठीक। बट तब तक तो बहुत टाइम लगेगा, वेट ही करना पड़ेगा हमें। तो उसके बेस पे हम ट्रेड करेंगे, पर इस जोन में बाइंग की, क्योंकि एक्सपेक्टेशन क्या होगी, यहाँ से बायर्स एक बार ट्राई करें। और वो कैसे पता चलेगा, देखो वहाँ जाके रिएक्शन वगैरह या फिर पावर वगैरह देख के पता चल जाएगा कि मार्केट यहाँ से क्या करने वाले, रिएक्शन लेगी या नहीं लेगी। अब यहाँ देखे तो बॉडी इंक्रीज हो रही है, डाउन आना चाहती है मार्केट, क्या कर सकते हैं देख लेते हैं कि हो क्या सकता है यहाँ पर हमारी तरफ से। क्या नेक्स्ट कैंडल में अगर बॉडी इंक्रीज होगी क्या हम ट्रेड करेंगे? यस, अगर नेक्स्ट कैंडल में बॉडी इंक्रीज होती है तो हम ट्रेड करेंगे, बिल्कुल करेंगे, क्योंकि फिर सीधा सीधा बायर का फेलियर नजर आ जाएगा कि भाई साहब रिएक्शन के बाद भी ऊपर नहीं जा पा रहे, पर ये तो जा रहे हैं, वही है, जाना ही है। हम्म, ये क्या हो रहा है? क्या नेक्स्ट कैंडल पर बॉडी, क्या नेक्स्ट कैंडल पर मार्केट में बनाया जा सकता है? यस, अगर ब्रेकआउट नहीं होएगा तो we can trade upside, upside कर रहा हूँ सॉरी, डाउन साइड, अगर ब्रेकआउट नहीं होता, प्रेशराइज कैंडल ना हो, बॉडी इंक्रीज ना हो, थोड़ा ऊपर जाने पर करेंगे।
तो क्लियरली ब्रेकआउट है, सेलर आने की संभावना, ब्रेकआउट हल्का सा एक पॉइंट है, फिर भी हम एक मिनट ले सकते हैं। अरे यार कोई नहीं, लाइंस वगैरह हमें ड्रॉ करनी चाहिए थी वाली, बट अच्छी ट्रेड थी, यहाँ पे ट्रेड बनाया जा सकता है। अगर देखेंगे तो आप बिल्कुल एडजस्ट वहीं क्लोजिंग है। तो मुझे quotex की लाइन ड्रॉ करनी थी, जूम वाली नहीं, क्योंकि जब चार्ट ऊपर नीचे हुआ तो क्या हुआ वहाँ पर लाइंस ऊपर, मुझे लगा ब्रेकआउट हो गया, बट ओवरव्यू तो सही था। चलिए बता देता हूँ, इसका लॉजिक बता देता हूँ। ट्रेड नहीं ली कोई बात नहीं, पर लेकिन लॉजिक बता देते हैं। मार्केट ऊपर गई, सीधी सी बात है, लोअर लो बनाना था, नीचे आना चाहिए था इसे। सेलर ने ट्राई किया, फेल हो गए। बिना घर के ट्राई कर रहे हैं तो फेल हो गए, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि सेलर का यहाँ कोई घर तो है ही नहीं। सेलर का कोई यहाँ घर नहीं है जहाँ से सेलर ने आए। मैंने बोला था इस कैंडल में आएँगे। अब अगली कैंडल में जैसे रिजेक्शन तो बाहर आ गए। अब सिंपल सी बात है, ये लेवल ब्रेकआउट हुआ और एट द लेवल क्लोजिंग, और सेलर को तो आना यहीं से था, तो अपने घर से तो ट्राई करेंगे करेंगे, ठीक है, अपने घर से तो भाई आने की कोशिश करेंगे ना, ये बिना घर के आए हैं। अब सोचिए बिना घर के इतने स्ट्रॉन्ग आ रहे हैं तो घर से तो आएँगे, और स्ट्रक्चर भी डाउन का ही कह रहा था। लेकिन अब हमारा यहाँ से ओवरव्यू पूरा चेंज होने वाला है। क्या ओवरव्यू रहेगा? ये मार्केट यहाँ से ऊपर जाए डेफिनेटली। अच्छा, क्या हम ट्रेड करें? बिल्कुल करेंगे, और कुछ देर में वही इस जोन का हम दोबारा यूज करने वाले हैं, अगर यहाँ वीकनेसेस दिखेगी तो। थोड़ा प्रतीक्षा करते हैं यहाँ पर, थोड़ा फ्लो बनना है चार्ट में तो हम थोड़ा वेट ही करेंगे, देखते हैं क्या होता है। एक ट्रेंड लाइन भी लगे सक, लगा सकते हैं यहाँ पर, ये वाली भाई काफी देखते हैं। हम्म, ओके, थोड़ा मार्जिन ऑफ सेफ्टी से आपकी ट्रेड कर सकते हैं लेवल पर आने पर, लेकिन ये मौका देगी तभी तो करेंगे। एक्सपेक्टेशन तो यही है जो ये कर रही है। याद रहे अब नहीं करेंगे, पर अब ये दे या ना दे, क्यों? क्योंकि पहले नीचे आना चाहिए था। ऊपर का जो ये वाला छोटा सा ध्यान से समझिए, बहुत प्यार से और ध्यान से समझाऊँगा। ये जो छोटा सा पावर है ना बायर्स की, इसको रिटेस्ट नहीं करना चाहिए था। पहले नीचे आती तो इसे रिटेस्ट करने की संभावना ऊपर, पर पहले रिटेस्ट कर दिया तो हो सकता है रिजेक्ट होकर नीचे आ जाए। अब नहीं करेंगे हम यहाँ पर, अगर देती हुए तो ट्रेड अब के लिए। अब यहाँ पर मैं अब की सोचूँगा पर। अच्छा जी, अब क्या करें? कुछ नहीं, नेक्स्ट पे ट्रेड करेंगे, एंगल्फिंग मिलेगी तो। कहाँ से? बिल्कुल बढ़िया है भाई, मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेंगे अगर एंगल्फिंग करती है तो, पर ये तो कर ही नहीं।
बायर इतने स्ट्रोंग खुद से श्रिंक हुए, सेलर से भी श्रिंक हुए, तो इससे अच्छा मौका नहीं है सेलर के पास नीचे लेके आने का। पर इसमें फिर 78 हो गया, क्या करें, थोड़ा सा वेट ही कर लेंगे, मतलब चेंज करेंगे चार्ट को, 78 पे नहीं करेंगे, ठीक चार्ट खराब है, बढ़िया चार्ट चल रहा था, वो फ्लो बनना था उसमें, तो कोई अच्छे चार्ट चूज करते हैं। यूज ओके, ये थोड़ा सा चार्ट ठीक है, हाई राई बना रहा, बट यहाँ पर कोई अपॉर्चुनिटी अभी बन नहीं रही है। अच्छा देखा जाए तो नीचे आया, नीचे आने की ट्राई किया, नेक्स्ट टारगेट ये है, क्या वहाँ तक जाएगी? ऐसा चार्ट थोड़ा रिस्की तो होता है, टेल स्कैंडल है थोड़ा सा, मैं अवॉइड ही करता हूँ ऐसी ट्रेड्स को। बट थोड़ा हाँ, इसके नीचे मिलेगी तो हम ट्रेड करेंगे आपकी साइड। देखिए 50 के राउंड के नंबर के नीचे मिलेगी, हम एक ट्रेड आपके लिए बना सकते हैं यहाँ पर, अगर 50 के राउंड नंबर के नीचे मिलती है तो। पर ओपनिंग पे नहीं करेंगे, क्यों मैं रीजन बताऊंगा इसका। फिलहाल देखते हैं, पाँच से आठ सेकंड बची है, अगर हमें मिलती है तो बिल्कुल करेंगे। ओके, तो ये ट्रेड नहीं मिल रही है, तो अब क्या करें, क्यों लेनी थी इस पे नीचे आने पर? लोअर लो का क्रिएशन हुआ, यहाँ से सेलर ने पुश करने की कोशिश करी, यहाँ से एक्सपेक्टेशन ये रहेगी, नेक्स्ट टारगेट ये था, बायर ने अच्छी खासी एनगल्फिंग की है, और मार्जिन ऑफ सेफ्टी टेल की वजह से लेनी थी, इस वजह से मैंने यहाँ पर ट्रेड ओपनिंग पर नहीं की। अभी ना ऊपर जाना होगा तो क्या करेंगे, अपना खुद का हाई ब्रेक करेंगे, लेकिन इन्होंने तो न्यू हाई भी नहीं क्रिएट किया, तो क्या करेंगे जीवन में, तो हम वेट करेंगे, यहाँ पर कोई लॉजिक बैठ नहीं रहा। ये पीछे रेफरेंस नहीं है इस चार्ट में, तो हम यहाँ पर भी चार्ट को चेंज करेंगे क्योंकि रेफरेंस वाला चार्ट हमें चाहिए। ओके, थोड़ा सा नीचे आ रही है अब तो, अभी तो डाउन ही ट्रेंड चल रहा है। ओके, एक ट्रेड बना सकते हैं अगर टारगेट हमें दिखता है तो। ओके, टारगेट तो वैसे यही है जहाँ पर ये झूम रही है, ये एक टारगेट ही है, बट अगर इसे ब्रेकआउट कर देती है तो क्या दूसरा टारगेट को ऊपर हम ट्रेड कर सकते हैं? ब्रेकआउट तो नहीं हो रहा, बट फिर भी हम देखते हैं, रिस्क ही नहीं लेंगे। जोन के अंदर ही है, क्या पता इसे रेजिस्टेंस को सपोर्ट बना दे। अच्छा, टारगेट तो फिलहाल नीचे ही है, बट यहाँ हम ट्रेड नहीं करते।
या एमओएस से लिया जा सकता है ट्रेड, क्योंकि ब्रेकआउट की संभावना ज़्यादा बढ़ रही निकल रही है कि भाई येलो लाइन के ऊपर जाने पर हम डाउन के ट्रेड लगा सकते हैं, क्योंकि इतनी आसानी से तो सेलर हार मानेंगे नहीं। देखिए यहाँ पर मैं कंफ्यूज हूँ, अब कंफ्यूजन में हमेशा क्या करना है, डिसीजन आपको वहाँ पे ट्रेडिंग नहीं करनी है। यहाँ पे मैं कंफ्यूज हूँ कि लूँ या ना लूँ। लॉज, एक लॉजिक करा आप, एक करा कि भाई सपोर्ट ना बना दे, तो ऐसे में क्या करना, हमेशा ना ही ले तो बेहतर रहेगा। तो मैं यहाँ पर ट्रेड नहीं लूँगा। वही देखिए मार्केट आना तो यही है, वीकनेस यहीं से दिखना स्टार्ट हो गई। ओके, चार्ट खराब है, यहाँ पे भी कुछ नहीं कर सकते हम, यहाँ तो कुछ ऑप्शन ही नहीं है, यहाँ भी कोई ऑप्शन नहीं है, हटा देंगे। देखिए चार्ट को हटाना जरूरी है, क्यों? गैप अप अच्छा खासा हुआ है भाई। मैं बोल रहा था कंफ्यूजन, मार्केट यहाँ खुद ही कंफ्यूजन है, तो हमें क्या जीवन क्या करेगी लाइफ में। हम्म, ये क्या हो रहा है? लोअर लो लोअर हाई बनाने में, sorry lower low lower high बनाया, लोअर लो बनाने में फेल हो गई मार्केट, एंड मार्केट ऊपर जा रही है। What is our expectation of structure? That is one, ये नेक्स्ट टारगेट ये। तो अगर बायर को ऊपर जाना होगा तो क्या करेंगे, बीट करेंगे सेलर को, इधर ऊपर जाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। लेकिन अगर बॉडी यहाँ भी इंक्रीज हो जाती है तो मैं मार्जिन ऑफ सेफ्टी से एक और ट्रेड अप के लिए कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। पर यहीं बॉडी इंक्रीज होती है, पर ये तो एट द लेवल क्लोजिंग हुए भाई। अब क्या करें, अब सेलर को समझदारी इसमें यही होगी कि इसको यहाँ पर सेलर की समझदारी होगी यहाँ पर वीकनेसेस दिखा दे। और आपको मैं एक ज़बरदस्त ट्रेड दिखाने वाला हूँ। अगर यहाँ सेलर ने वीकनेसेस दिखा दी तो मैं सेलर जोन पर अप के ट्रेड करूँगा, बट सेलर तो वीकनेसेस दिखाई नहीं रही, तोड़ने की संभावना संभावना तो वही है। तो अकॉर्डिंग टू करने, देखिए डाउन की ट्रेड अप, अप डाउन की इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि स्ट्रक्चर चेंज हो रहा है, और अप की इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि सेलर एरिया। तो दोनों में जब कंफ्लू कोई भी कंक्लूजन ना निकले तो अपन लोगों को वेट ही करना होता है, ठीक है। ये चार्ट तो अलग ही दुनिया में चल रहा है, तो इसमें तो हम उंगली नहीं करेंगे। हाँ ये चार्ट वही देखिए ऊपर गया, हायर हाई बनाया, हायर हाई के बाद नीचे आना चाहिए हायर लो। अब यहाँ पर सेलर वीकनेसेस दिखाएं या बायर अपनी पावर दिखाएं तो हम आपके रिलेटेड जा, कर जा सकते हैं। ये किस दुनिया में चल रहा है, एक ट्रेड लगा सकते हैं क्या? वीकनेसेस तो ऑलरेडी हो गई, रिएक्शन भी अच्छा, तो एक ट्रेड यहाँ पर हम ग्रीन की कर सकते हैं अगर मिलती है तो, थोड़ा प्लेसिंग सही मिल जाए।
तो मैंने यहाँ एक अप की ट्रेड प्लेस की है, यहाँ पर ज़्यादा चांस है ग्रीन कैंडल क्लोजिंग देने के। क्यों, देखते हैं, पहले मैं इसे विन हो जाने देते हैं या लॉस हो जाने देते हैं, दोनों ही कुछ भी होगा, हम मैं आपको इसका लॉजिक बताऊंगा कि यहाँ ग्रीन कैंडल आने की क्यों संभावना है। ये कोई शॉर्ट शॉर्ट नहीं है, लॉजिकली ट्रेड है, ठीक है। एक है एनगल्फिंग शॉर्ट, बट लेकिन ये लॉजिक के बेस पे ट्रेड है, एनगल्फिंग शॉर्ट नहीं है। ध्यान दीजिए। तो मार्केट में अगर आप देखेंगे लोअर लो बना, अब यहाँ पर एक मेन चीज ये देखी जाएगी बड़े लो, जो बड़ा ओवरव्यू है मार्केट का ये है। अब बड़े ओवरव्यू में, लेकिन छोटा स्ट्रक्चर देखेंगे तो भाई लोअर लो का क्रिएशन हो रहा, बड़ी दुविधा। अब क्या करें जी, यहां मैंने इस एनगल्फिंग पे ट्रेड इसलिए करी है बिकॉज ऑफ आप देखेंगे सेलर ने यहाँ वीकनेसेस दिखाई। अब सेलर ने वीकनेसेस दिखाने के बाद यहाँ गैप अप ओपन हुआ, गैप अप होने के बाद सेलर ने फिर ट्राई किया और रिजेक्ट कर दिया गया न्यू लो के बाद। तो दो बार रिजेक्शन के बाद बायर ने यहाँ प्योर एनगल्फिंग दी एंड ये लेफ्ट आप देखेंगे कि बायर की जो कैंडल्स है ये वाली खुद से इंक्रीज हुए, तो ये तो और प्लस पॉइंट है। तो ऐसे मार्केट में इस एनगल्फिंग को इस बेस पे लिया गया ट्रेड, ऐसे ही नहीं लिया गया। थोड़ा रिस्की है बट लेकिन चलेगा, लॉजिक एक दो ऐड हो जाते हैं। तो अब यहाँ इस एनगल्फिंग पर ट्रेड नहीं करूंगा मैं, रीजन बता देता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। रीजन क्या है, ध्यान से सुनिएगा कि इस एनगल्फिंग पे ट्रेड क्यों नहीं की जाएगी। लोज एकदम बढ़िया ट्रेड कीजिए, पेशेंस के साथ कीजिए, चाहे दो ही ट्रेड लीजिए भाई दिन की, पर जबरदस्त होनी चाहिए भाई, आप उस पर कॉन्फिडेंट होने चाहिए। अच्छा अगर ऐसे काम करेगी तो बिल्कुल लेंगे आपकी ट्रेड, थोड़ा मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्यों आ, नहीं लेंगे, बिकॉज टारगेट पर मार्केट है, टारगेट सीएल है, सीएल एक टारगेट होता है, इसको हम डिटेल में सिखाते हैं कि सीएल का कब और कैसे यूज करना, कैसे आप सेवियर हो सकते हैं, पैसा बचा सकते हैं। इस एनगल्फिंग पे मैं ट्रेड नहीं करूंगा, चाहे विन हो चाहे लॉस हो, क्योंकि हमारे रूल के खिलाफ है। अब आप देखेंगे तो मार्केट ऊपर जा रही है, अब मैं क्या करूँ, पछताऊँ नहीं, जब रूल के खिलाफ है तो रूल के खिलाफ है, उसको हम बोलेंगे रूल के खिलाफ हम ट्रेड नहीं करते। अब क्या करें, वेट करेंगे अच्छी अपॉर्चुनिटी का। तो अब मैं यहाँ पे एक एक्सपेक्टेशन आपको बता देता हूँ कि मार्केट में यहाँ से नीचे आनी चाहिए। अगर नहीं होता है ऐसा तो क्या हो सकता है, यहाँ तक जाए, यहाँ हम एक रिवर्स की ट्रेड करेंगे और फिर उसके बाद सेलर्स आ सकते हैं और उसके बाद ऊपर जाएंगे। ये मेरी एक्सपेक्टेशन है, करे क्या वो इसकी एडक है, ये क्या करेगी वो इसकी एडक है, पर मेरी एक्सपेक्टेशन यही रहेगी। क्लियर है?
अब क्या करूँ, क्या मैं डाउन की ट्रेड करूँ? नहीं, हम करेंगे भाई इसी से, ये तो भाई छोटे मोटे लेवल से हम करेंगे ऊपर। और वैसे भी बायर्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग आ रहे हैं, बॉडी को इंक्रीज कर, तो वीकनेसेस की संभावना तोड़ दे तो अच्छी बात है, अगर पावर में तो भाई तोड़ ही दो इतना, अगर तुम्हें कॉन्फिडेंस ही अपने ऊपर बायर्स को, तो भाई आ जाओ ना, आ जाओ, तोड़ दो लेवल्स को। बट इनसे एक लेफ्ट लेग तो टूट नहीं रहा, लेवल्स क्या घंटा टूट तोड़ेंगे। तो देखते हैं, वेट ही करेंगे। ये क्या हो रहा है भाई? बोला था कि भाई यहाँ से स्ट्रक्चर चेंज हो चुका है, अच्छा खासा मार्केट नीचे आई है, इसको टच किया है। Okay, we can trade upside, yes, थोड़ा मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेंगे। ओके, अगर ये एंगल करेगी तो वी कैन ट्रेड अपसाइड, थोड़ा सा एमओस के साथ पर कर तो दिया, नीचे आने पर लेंगे, अगर देगी तो लेंगे, नहीं देगी तो नहीं लेंगे। सिंपल सिंपल सा फंडा रखना, ज़्यादा जीवन में कुछ प्लेसिंग देगी तो लेंगे, नहीं लेगी तो नहीं लेंगे। कहाँ जो लाइन जो जोन रोक गया उसके नीचे आने पर नहीं दी, वी कैन छोड़ देंगे प्यार से इसे। ये अलग ही दुनिया है भाई। <laughs> यहाँ तो कतई भी प्राइस, कतई भी मतलब बिल्कुल ही प्राइस फॉलो नहीं हो रहा। ऊपर जाके इधर से ऊपर जानी चाहिए थी, नीचे ही आ रही है। तो हमें क्या, हमें क्या मतलब, जाओ, हम कौन सा, हमारा कौन सा लॉस हो रहा है, हमें तो पता सेवियर है, सेव है, बच जाएंगे। अब क्या करें जी, अब क्या करें, नेक्स्ट टारगेट ये है, लेवल ब्रेक कर रहा है। हाँ, अगर टच नहीं करेगा तो we can trade upside, but MOS, क्योंकि लेवल में गैप है छोटा सा और छोटा सा लेवल, यस अभी टच नहीं हुआ है, थोड़ा नीचे आने पर हम ट्रेड कर सकते हैं आपके लिए। अमाउंट थोड़ा सा नीचे, क्योंकि पुश तो करेगी मार्केट ऊपर के साइड। दी, हाँ दे तो रही है। कम ऑन भाई, प्लेसिंग नहीं मिल रही आज हमें, प्लेसिंग नहीं मिल रही भाई, क्या करें। प्लेसिंग थोड़ा नीचे ही चाहिए थी, ज़्यादा चांस है ग्रीन क्लोज होने के या छोटी सी रेड आने के, बट प्लेसिंग देती तो हम जरूर ट्रेड करते, बट लेकिन यहाँ पर हमें प्लेसिंग नहीं मिली, तो इस वजह से हम बच जाएं, या फिर ये समझ लो ठीक है। देखो यहाँ भी प्लेसिंग नहीं मिली तो हमने ट्रेड नहीं करी, तो यहाँ भी नहीं मिली हम क्यों करें, पैनिक तो होना ही नहीं है हमें, कोई लॉजिक ही नहीं है। ये अलग ही नखरे हैं भाई इसके।
इसका क्या चल रहा? ओ हो हो हो, मार्केट में बोला था ना, देखिए यहाँ पर हमें तोड़ना होगा तो तोड़ेंगे। अब मैंने क्या बोला था, मैं यहाँ पर ट्रेड करूँगा, लेकिन हम यहाँ थे नहीं, होते तो ज़रूर करते। तो मार्केट में एक्सपेक्टेशन ये होगी। सेलर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है इस वजह से। मिल जाए तो अच्छी बात है, कुछ अच्छी ट्रेड्स अगर मिल जाती। ओके, चार्ट तो खास नहीं है बट फिर भी देख लेते हैं। एक ट्रेड और मिल जाएगी तो हम, बहुत लंबी वीडियो होती जा रही है। करी तीन ट्रेड है लेकिन लॉजिकली ट्रेड मिली कहीं है। ऊपर जाना था फेल हो गए, अब यहाँ से नीचे आना चाहिए। अब ये यहाँ अगर ऊपर वाले जोन पर क्लोजिंग दे देगी, we can trade down side, simple reverse करेंगे, बहुत अच्छी ट्रेड मिलेगी, बहुत अच्छी। अगर हम अकॉर्डिंग टू लॉजिक तो मिलेगी डेफिनेटली। लेवल कौन सा ये, पर पीछे कोई लेवल है क्या? नहीं, रेजिस्टेंस लेवल है तो सही, पर काफ़ी पीछे टच नहीं हुआ। वेट करेंगे, कोई ऑप्शन नहीं। बायर काफ़ी स्ट्रांग हो गए। ओके, लगातार बायर श्रिंक होते हुए, अब इससे अच्छा मौका तो इनके पास है नहीं, गरीबों के पास। सेलर जो है आ जाएँगे तो अच्छी बात है। यहाँ देखिए आई, वही हुआ, बोला था ना ये वाली ट्रेड बढ़िया थी, दे देती तो प्लेसिंग लॉस नहीं होती, विन हो जाती। तो बहुत ही मतलब ऐसे देखा जाता चीज़ों को, ठीक ऐसे ही देखा जाता, ऐसे ही पढ़ा जाता चार्ट्स को। अगर आपको ये सब चीज़ सीखनी है और अंदर तक उतारनी है, सबकॉन्शियस माइंड तक पहुंचानी है, तो आपको सपोर्ट और गाइडेंस की जरूरत पड़ेगी पड़ेगी। आपका टाइम और पैसा दोनों बच जाएगा जो आप मार्केट में दे रहे हैं। और एक और खुशी की बात बताऊं कि भाई आप हमारी नॉलेज में प्रैक्टिस और मास्टरी करके एज ए स्कैल्पर किसी भी मार्केट में काम कर सकते हैं। दुनिया की कोई भी मार्केट हम भी करते हैं, ऑप्शन चैन जो ऑप्शन मार्केट होती है उसमें करते हैं, स्टॉक मार्केट, फॉरेक्स भी चालू ही है लगभग। ठीक है, अब क्या करें जी, अब तो डेफिनेटली मार्केट को डाउन ही आना चाहिए, थोड़ा ऊपर मिलेगी डाउन के लिए जा सकते हैं। काफ़ी है, ठीक है, काफ़ी है। यहाँ पर एक रिवर्सल मेरे ख्याल से यहाँ पर किसे आना चाहिए, सेलर्स को आना चाहिए अकॉर्डिंग टू मी। लॉजिक क्या है अभी मैं आपको समझाने वाला हूँ, जस्ट तीस सेकंड दीजिए मुझे, इसे विन होने दीजिए या लॉस होने दीजिए, देखेंगे। हाँ लॉस तो अब होगी नहीं, तो अच्छी बात है। तो मैं इसका आपको लॉजिक समझा देता हूँ। बहुत ख़राब चार्ट है, अच्छा भी नहीं है, ठीक ठाक है। आप लोगों ने बहुत सारे लोग कमेंट आती है सर आप अच्छे चार्ट चूज करते हैं। पहले तो मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी वही होती है कि अच्छे चार्ट मिले, लेकिन नहीं मिलते तो ऐसी ट्रेड आप रिवर्सल। देखिए मैं आपको एक हिंट देना चाहता हूँ, जब भी मार्केट खराब हो वहाँ पर रिवर्सल की ट्रेड सोचें, ना कि कंटिन्यूशन की। ठीक है, लॉजिक सुनिए और इस ये मार्केट ने हायर हाई क्रिएट किया, मार्केट को यहाँ से ऊपर जाना चाहिए था, अब यहाँ लोअर लो बना दिया। लोअर लो बनाने के बाद यहाँ से मार्केट को नीचे आना चाहिए, जो मेरी एक्सपेक्टेशन थी। इस कैंडल में मैं इस कैंडल में डाउन की ट्रेड करनी थी अगर मेरे पास लेवल होता। तो जैसी बायर यहाँ पर इंक्रीज हुए, तो भाई अगर बायर इंटरेस्ट होता तो ऊपर चले जाते, बॉडी इंक्रीज करके, सिंपल था लॉजिक है। लेकिन यहाँ पर रिजेक्शन करके बॉडी क्यों डिक्रीज की जा रही है, दोनों से, सेलर से भी और खुद से भी। क्या रीजन है? क्योंकि मार्केट को नीचे जाना है। तो इस वजह से मैंने क्या किया, मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्यों ली, क्योंकि मेरे पास पीछे कोई लेवल नहीं है, तो मैंने इस विक के ऊपर जाने पर डाउन की ट्रेड लगाई। सिंपल, बहुत ईजी, ऐसे मतलब इट्स टू ईजी ट्रेडिंग, बहुत ईजी है ट्रेडिंग भाई। बस आपको सही और सपोर्ट एंड गाइडेंस चाहिए होता है, सपोर्ट एंड गाइडेंस चाहिए होता है, इतनी ईजी होती है भाई ट्रेडिंग, समझ रहे हैं। तो यही है पावर हमारी नॉलेज की। मैं ये नहीं कह रहा हमारी सारी ट्रेड विन होती, मैं ये भी नहीं कह रहा हमारी सारी ट्रेड लॉस होती है, बस मैं कह रहा हूँ कि मैक्सिमम ट्रेड पे आप प्रॉफिट बना सकते हैं अगर आप लॉजिकली ट्रेड करते हैं। लॉजिकली मतलब जिस तरीके से हम सोचते हैं मार्केट में, ऐसी थिंकिंग आपको डेवलप करनी है। और यदि आप ऐसी थिंकिंग डेवलप करना चाहते हैं तो डेफिनेटली हमारा इस कोर्स को, जो कोर्स नहीं है एक्चुअली, स्किल डेवलप करने में एक मेंटर की क्या होती है, बहुत ज़रूरत होती है, अब वो हम आपको प्रोवाइड कराएंगे ही कराएंगे। देखा मैंने चार ट्रेड ली, कितनी ईजिली ट्रेड ली है, कोई जल्दबाजी नहीं। पेशेंस कैसे डेवलप करते हैं मेरे को पता है भाई, मेरे पर इम्पेशेंस से बहुत ट्रेड लॉस हुई है, तो कैसे डेवलप करते हैं मैं बता सकता हूँ, बिल्कुल बताऊंगा आप लोगों को, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। तो अगर आप हमारे एडवांस प्राइस एक्शन कोर्स में ज्वाइन होना चाहते हैं तो सिंपली आपको अगर ऐसे ही ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो भाई सीधी सी बात है, इन नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए हमें, और नेक्स्ट बैच की या वन टू वन की जानकारी हमसे ले सकते हैं, ठीक। और साइकोलॉजी की अलग क्लासेज होती हैं, live trading का जो ग्रुप है उसकी अलग हम तीन महीने की क्लासेस करते हैं, ठीक है। तो सिंपल सी ट्रेडिंग बना देंगे, इजी बना देंगे, हलवा बना के रख देंगे आपके सामने कि क्या चीज़ है, आपको हमारी वीडियो देख के पता। तो आप लोग डेफिनेटली कोर्स को ज्वाइन कीजिए। कोर्स नहीं, that is the skill develop करनी है। स्किल डेवलप करने के लिए थोड़ा तो टाइम लगेगा और एक सही मेंटर गाइडेंस, तो स्किल डेवलप कीजिए और उसमें हम आपकी पूरी पूरी हेल्प करने वाले हैं, ठीक है। अच्छा कर दीजिए, सिंपल सा लॉजिक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और यदि वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए प्यारा सा, और थैंक यू सो मच पूरा देखने के लिए वीडियो। और यदि आपने ये वीडियो पूरी देखी है, यहाँ तक देखी है, तो कहीं ना कहीं आप डेडिकेटेड हैं, लगे रहिए, एक दिन आप सक्सेस जरूर होंगे, ठीक, एक दिन जरूर होंगे सक्सेस। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Keep learning, keep growing. Radhe Krishna.